आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, question यहाँ पर मुझे दिया हुआ है कि A B C play a game and chances of their winning in an attempt are two by three, one by two and one by four respectively. A has first chance followed by B and then by C. तो यानी कि पहला चांस ए लेता है, फिर B लेता है और फिर C लेता है। The cycle is repeated until one of them wins the game. Find their respective chances. तो अगर हम मान लेते हैं ये क्या कह रहा है कि सबसे पहले हमारे साथ ऐसा होता है कि भाई ए चांस लेता है, फिर B लेता है और फिर C लेता है और इसी ऑर्डर में चल रहा है। हम तब तक ये गेम खेलेंगे जब तक कोई एक बंदा जीत नहीं जाता। तो PROBABILITY OF A winning मतलब सबसे पहले ए चलेगा, अगर मान लो वो पहली चांस में जीत गया तो क्या PROBABILITY होगी टू बाई थ्री की। अब मान लेते हैं पहली चांस में नहीं जीता तो यानी कि PROBABILITY क्या होगी नहीं जीतने की वन बाई थ्री, क्योंकि इसका अपोजिट इनटू B भी नहीं जीता तो वो हो जाएगी हाफ, और फिर C की चांस आएगी, वो भी नहीं जीता तो वो क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर इंटू अब सेकेंड राउंड में ए जीत जाता है तो ये टू बाई थ्री हो जाएगा, प्लस अब मान लेते हैं चलो फर्स्ट राउंड में नहीं जीता, B भी नहीं जीता, C भी नहीं जीता, सेकेंड राउंड में भी क्या हो जाएगा नहीं जीतना है, तो नहीं जीतने के लिए यही क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा। थर्ड राउंड में जीत सकता है। तो हमने ये क्या लिखा, ये लिखा फर्स्ट राउंड की बात, ये लिखी सेकंड राउंड की बात और ये लिखी थर्ड राउंड की बात, कि या तो थर्ड राउंड में ए जीत जाए या तो थर्ड सेकंड राउंड में ए जीत जाए या फिर फर्स्ट राउंड में। तो डायरेक्टली मुझे पता चल गया कि ये एक जीपी बनेगी जिसका कॉमन फैक्टर क्या होगा, कॉमन फैक्टर ये होगा। तो आर क्या आ गया मेरे पास, कॉमन फैक्टर जो होता है वो आ जाता है one by three into one by two into three by four, ये और ये कैंसिल, तो ये हो जाता है वन बाई एट, ठीक है, ये हो जाता है। तो इनफाइनाइट जीपी का सम क्या होता है, इनफाइनाइट जीपी का सम हो जाता है मेरे पास n divided by one minus R, ये हो जाता है इनफाइनाइट जीपी का सम। तो n क्या है यहाँ पर, n है मेरा two by three divided by one minus one by eight, that means two by three divided by seven by eight. तो ये क्या बन जाता है मेरा सिक्सटीन बाई ट्वेंटी वन। तो ये हो जाता है मेरा PROBABILITY OF A। अब सेम वे क्या होगा, सेम वे मैं बोलूँगा PROBABILITY OF B के लिए, यानी कि वन नहीं जीतता है तो हो जाता है one by three into one by two, one जीत, अब B जीत गया फर्स्ट राउंड में। अगर मान लो वो भी नहीं जीता तो C पे आ जाएगी बात, यानी कि one by sorry three by four into one by three और इंटू क्या हो जाएगा वन बाय टू, करेक्ट, ये बात आ जाती है। प्लस अब अगर मान लो थर्ड राउंड में जाती है बात तो one by three one by two into three by four और फिर इस पूरे का क्या है, इस पूरे का स्क्वायर है into one by three into one by two, यानी कि ए के हारने की जीत और फिर चांस है बी के जीतने का। तो यहाँ पर जो मेरा आर बन जाता है वो आर क्या बनता है, one by three into one by two into three by four बनेगा वही one by eight, but N यहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो एन क्या हो जाएगा मेरा, one by six divided by one minus one by eight, one by six seven by eight. That means this becomes three and this becomes four, so four by twenty one ये हो जाता है PROBABILITY ऑफ B, B के जीतने की PROBABILITY. और अब जो ए की जो जीतने की PROBABILITY होगी वो क्या हो जाएगी, देखो वन इज इक्वल टू क्या है, PROBABILITY ऑफ ए का जीतना प्लस PROBABILITY ऑफ B का जीतना प्लस PROBABILITY ऑफ C का जीतना, राइट। तो PROBABILITY ऑफ C का जीतना, इससे हम क्या निकाल सकते हैं, डिड्यूस कर सकते हैं, one minus PROBABILITY of A plus PROBABILITY of B, one minus sixteen by twenty one minus four by twenty one is equal to one by twenty one. तो PROBABILITY ऑफ C क्या हो जाती है, is equal to one by twenty one. ये आ जाता है मेरा तीनों प्रोबेबिलिटीज का answer. Thank you so much for watching the video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।